समाज के दोग हैं एस दोग हैं इस सी एश्टी ओपीसी किसान अल्व संख्यक गरीब वो लोग अपने बोट का इस्तेमाल नहीं कर रहा है जिक से और दूसरी बात जो गोट का इस्तेमाल हो भी रहा है अब तो पता ही नहीं चलता है वोट किसको रहा है वोट जाक किसको रहा है अपना तंद मन भन देकर जो इस कारकरम का योजन करवाते हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया और मुझे इस कारकरम में आने से मैं कुर्षियां पर बैठे हुए लोग नहीं देखता हूं कि सोचल मिजिया के लोग कितने हैं और सरकार कितनी चौकणनी है सोचिए एक दर्जन दो दर्जन या पांच दर्जन या सौपचास सरकार के कांग खड़े हो जाते हैं इसका मतलब है कि सरकार इस देश के बहुत संचक लोगों से ड़ती है और उस पर नजर रख रही है लेकिन हम लोग जो ये कारकरम होता है ये कारकरम क्यों होता है ये कारकरम होता है कि ये देश कैसे मजबूत बनेगा इस देश में सब को नौकरी कैसे मिलेगी गरीबों को पढ़ाई लिखाई कैसे मिलेगी इस देश का जो सोशित बंचित समाज है पिछरा है गरीब है उसके बच्चों के लिए क्या होगा और मुझे तो ताज्जू होता है कि इस तरह के जो लोगा योजन कर रहे हैं उसला के लिए आपको पुलिस परमिसन दे इसके लिए तुबार खंत्र भी होना चाहिए और तिसरा इतनी हिम्मत और थैर जोना चाहिए तो यह तमाब संग्चन के लोग हैं यह सबसे सोशित पंची समाच के यह लोग गितैसी हैं और इसलिए इस तरह के काल्टरम करते हैं रही बात अब आपको एक बात समझेए अब कोई भी पुलिटकल पार्टी अपनी रैली में भी नहीं दूटा सकता है हम तो पर्दान मंत्री की रैली में देखते हैं तो मुश्किल से दो दोसो चार्सो पांसो रोग होता है वह भी खाने के लालत है पूरा अबला सिस्टम लगा दिया जाता है पूरा गारी घोरा पैसा करोड़ों का पंडाल बनता उसके बाद भी ल और आप लोग एक-एक आत्में एक-एक करोर आत्मी को समझा सकते हैं अब जमाना सोसंग मीडिया का है वो जमाना गया जब इस देश में टीवी अखवार जातिवादियों और मनुवादियों के पास होता था कि जो चाता था वही चाता था दिन को रात रात को दीन जों को सच्चा सच्छा को चोना कहना था कि पिए वे अकभारू किस तरह से आपके समाज के नेताओं को बदनाम किया लालु यादत तो मायवत्ती जी को मुलायम सिंग यादत को सिवु सुरेन को सबक्राइब और हम दे लेकिन अब नहीं अब देखिये मुस्लिम भाई साथ जा रहे हैं आज मिदिया इनके पीछे परा हुआ है रोज कहीं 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 मामला कायर होता है और उहां सच अभियान चलता है कि सबको सपने में आ रहा है तो यह बुरा भख है और यह बुरा इसलिए आया है कि हमारे समाज के दोग है लोग अपने इस्तेमाल नहीं कर रहे है और दूसरी बात जो पर इस्तेमाल हो भी रहा है वह यह से अब तो पता ही नहीं चलता है बोट डाय किसको रहे हैं बोट जाक किसको रहा है लेकिन आप लो मिरास मत हो ये हतास मत हो ये आजादी के सिर्फ 75 साल हुए हैं और 75 साल में जिनके पास अपना घर नहीं था आप जोपरी में पैदा हुए कपरा नहीं था चप्पल नहीं था किताब कलम कॉपी तो दूर की मात है लेकिन 75 अब तर साल में बाबा साहिब के समिधान ने हम सब के सभी पर कप्रा सब के सर पर छट और कॉलन किताब पहुंची गया है अब जाती बाद का भी खात्मा होगा सुचिए जो लोग कल तक मूझ हैट के चलते थे जाती के नाम पर अपने आपको चिम्स बॉंड समझते थे अब दूसरे को जाती के नाम पर नीचे दिखाते थे गाली देते थे मारते थे आज उनकी क्या हलत है या तो जेड़ जा रहे हैं यह समाज में सबसे खड़ाम नजलों से किसको देखा जाता है जो जातिवादी है और जो मनवादी है तो थोड़ा और सब रखिए सिर्फ 75 साब हुआ है मैं दावे के साब कह रहा हूं कि आने बाले 25 साल में इस डेश का जो पहुं सथ्या का वादी है जिसको बाबा साहिब भी है आप सिक समाज के है तो भी एसनी और स्टिक है अगय जो है फि tror मिसी है आप मुस्लिम और सिरुल कृण इसका मतलब है कि हर धंगे लोग स्कूल को देच गया मजबूरी में वहीं मोबाइल देखकर अपने हक अधिकार को समझ रहा है और यहां जो कारकरम हुआ है यह लाखों करोरों लोगों तब पहुंच रहा होगा सोसल विदिया के चलिए और बाकी लोगों तब भी पहुंचेगा तो यकीन मानिए आने बाने 25 साल में जपरासी से देख़र और ट्जि जस्टिस था पहुंच समाज के समाज के लोग बनेंगे वह भी सिसको में लिख में करेक्त मानेности कि आने बाला समय संभिधान का होगा और आने बाला समय बहुचन समाज का होगा आने बाला समय इस देश के मुल लिवासियों का होगा और जिनका हक छीना गया है जाती के नापपर धरम के नापपर या महिया के नापपर उस सब इस देश में राज करेगा सिर्फ पचीस सद सम बस करना क्या होगा आपनों को जो सम्मिधान में आपको अधिकार है उसके लिए आपको बात करनी पढ़ेगी और आपने टीवी की जरुवत है नाख़वार की जरुवत है सोसल मेडिया है और साथ में एक घंटा आपको समाज के लिए समय देना है अगर आप दलित हैं पिछले हैं अधिबाती हैं किसान है उसक्षक है तो आपको भाईचारा करना है एक दुसरे का हाथ खामना है और देखिए कह रहे हैं दिन्ली पुलिस के जो अधिकारी है कि समय ओवर हो गया है चले अपना समय आएगा और इंतजार नहीं अब एक दिन आ सब्सक्राइब और पॉट से लेगे सीमपीए बच जरूरत है कि अपने सम्धानिक अधिकारों के लिए सजब रहे और सम्धानिक ताहरे में रहकर आप अपनी आवाज गुलत करते रहे लाक्ट में कहुँगा कि जो समाज सर को पर पसीना बहाता है वो समाज कभी अपने त और आने बाद समय में इस देश का हुक्मरान भी बनेगा और सम्राज सोक्त मौर भारत बनेगा सिवाजी महराज का भारत बनेगा फूले परिया रंबेकर कभी रंदास का भारत बनेगा गुरुनानक सहाब का भारत बनेगा और देश का हरनागिर सुखी रहेगा और भारत फिर्फिर सोने की चिल्या कहलाएगा जै भिन, जै भारत, जै संबिधा